प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसी संसदीय क्षेत्र से लगातार तीसरी बार प्रत्याशी बनने के बाद शनिवार को सबसे बड़ा रोड शो करेंगे। पीएम मोदी पर बाबतपुर से बरेका तक 28 किलोमीटर लंबे रूट पर पुष्प वर्षा होगी। खास बात यह है कि पीएम मोदी अपनी कार से रूफटॉप से बाहर आकर लोगों का अभिवादन भी करेंगे। लोकसभा चुनाव को लेकर पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं के साथ प्रधानमंत्री की मीटिंग के साथ विकास कार्यों का निरीक्षण भी कर सकते हैं। पीएम मोदी बाबा विश्वनाथ के दर्शन भी करेंगे। शनिवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसी में 28 किलोमीटर तक रोड शो करने वाले हैं। जिन 16 पॉइंट का चयन किया गया है, इन पॉइंट पर पुलिस कर्मियों की तैनाती रहेगी। शुक्रवार रात से ही वहां पर जवानों की तैनाती की गई है। प्रधानमंत्री मोदी की सुरक्षा के लिए बाहर के जनपदों से भी फोर्स बुलाई गई है। पीएम के आगमन को ध्यान में रखते हुए एसपीजी द्वारा बरेका गेस्ट हाउस और एयरपोर्ट पर एसपीजी के साथ ही अन्य सुरक्षा एजेंसियों को भी तैनात कर दिया गया है।
पीएम साहब का कार्यक्रम है, मंदिर के दर्शन करने के लिए आएंगे, तो इसके लिए पूरी व्यवस्थाएं की जा रही है। पूरे रोड पे ड्यूटियां रहेगी और उसको आवश्यकता अनुसार और भी व्यवस्थाएं की जा रही
लगभग क्या डिस्टेंस है सर जिसको आप लोग मुख्य रूप से कवर कर रहे हैं, क्या क्या, ताकि पब्लिक
है। आप एयरपोर्ट से हैं, वो तो डिस्टेंस तो काफ़ी है,
पूरी तैयारी हो गई है?
बिल्कुल पूरी तैयारी।
सुरक्षा व्यवस्था?
सुरक्षा व्यवस्था मजबूत रहेगी। हमको बहुत आवश्यकता अनुसार फोर्स भी मिल गया है और जो भी जगह जहाँ ज़रूरत है वहाँ ड्यूटियाँ लगाई जा रही है।
वाराणसी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहली बार इतना लंबा रोड शो करेंगे। सड़क के दोनों तरफ भाजपा कार्यकर्ता और काशीवासी हर हर महादेव और जय श्री राम के उद्घोष के बीच पुष्प वर्षा कर काशी के प्रतिनिधित्व के लिए आभार जताएंगे। इसके साथ ही रास्ते मंत्रोच्चार के लिए बटुक, डमरू, शंखनाद दल और कलाकार मौजूद रहेंगे। इस दौरे में खास बात यह है कि प्रधानमंत्री मोदी अपनी कार के रूफटॉप से बाहर आकर लोगों का अभिवादन भी स्वीकार करेंगे, जो देखने में भी काफी खूबसूरत लगेगा। वहीं वाराणसी दौरे के बाद प्रधानमंत्री मोदी 10 मार्च को आजमगढ़ के मंदूरी समेत 10 नए एयरपोर्ट का लोकार्पण भी करेंगे। इसके साथ ही प्रधानमंत्री महाराजा सुहेलदेव चिकित्सा महाविद्यालय का शुभारंभ भी करेंगे। पीएम मोदी अपनी इस रैली से आजमगढ़ और आसपास की सभी लोकसभा सीटों को साधने की कोशिश करेंगे। nbt online की रिपोर्ट।